Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे, आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं और आप सभी के घरों में खुशियाँ ही खुशियाँ आएँ। तो फ्रेंड्स, सुबह का खाना बनाने की तैयारी हो रही है और आज सुबह के खाने में बनाऊंगी आलू गोभी और मटर की सब्जी। और आलू गोभी को जैसे कुकर में सीटी लगवा देती हूँ ना, तो फिर वो सब्जी कुछ खाने में अच्छी नहीं लगती है, तो इस वजह से मैं इसको कढ़ाई में बनाती हूँ और हल्का सा फ्राई करके बनाती हूँ। तो यहाँ कढ़ाई में मेरे आलू फ्राई हो रहे हैं, तब तक मैं जो टमाटर हरी मिर्च वगैरह हैं वो पीस के यहाँ पे तैयार कर रही हूँ। और मैंने यहाँ तेल में ही जैसे एक तेज पत्ता और इसमें एक लौंग और जो बड़ी इलायची होती ना वो थोड़ी सी तेल में मैंने फ्राई की थी ताकि वो थोड़ी सी पक जाए, और फिर वो मैंने टमाटर हरी मिर्च में डाल कर ही उसको पीस लिया है। और यहाँ पर आलू को मैं डीप फ्राई नहीं करूँगी, हल्का सा फ्राई करूँगी, कुछ फिर बाद में पक जाएंगे, कुछ यहाँ तेल में पक जाएंगे। और जब इसको मतलब इस तरह से फ्राई करते हैं ना, ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है। मैंने पहले भी बताया है, कुछ बहनों का ये होता है कि बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है, बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, बहुत कम लगता है, जो कि हम नॉर्मल सब्जी बनाते हैं ठीक उतना ही। जो बेसन वगैरह में आलू जब फ्राई होते हैं ना तो वो ज़्यादा तेल पीते हैं। आप नॉर्मल तरीके से ऐसे आलू को काट के जब फ्राई करोगे ना तो इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है। और यहाँ पर मैं अपने बाकी के जो छोटे-मोटे काम होते हैं उनको साथ के साथ रसोई में समेट लेती हूँ। अब जैसे धनिया को साफ़ करना है तो वो भी मैंने यहीं पर रख लिया है कि बीच-बीच में ये काम भी देखती रहूँगी और मेरा धनिया भी साफ़ हो जाएगा, छोटे-मोटे जो काम है रसोई के वो भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो आलू फ्राई हो गए थे, यहाँ पर मैंने गोभी को भी फ्राई किया है, क्योंकि कच्ची गोभी को ऐसे डाल के सब्जी बनाती हूँ, मैंने कई बार बनाई है तो मुझे वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, लेकिन जब फ्राई करके बनाती हूँ ना तो काफ़ी अच्छी लगती है। और अब इसमें मैंने डाला है जीरा और थोड़ी सी सौंफ, क्योंकि प्याज लहसुन तो मैं डालूँगी नहीं, कान्हा जी के लिए भोग बनाना है। और अब डाल दूँगी मैं इसमें हल्दी, क्योंकि हल्दी को मैं छोंक जब बनाती हूँ तो उसी में पकाती हूँ ताकि इसका थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए और सब्जी खाने में अच्छी बने।
तो जितनी मेरी सब्ज़ी को ज़रूरत है उतनी मैंने इसमें डाल दी है। और ये टमाटर वगैरह मैंने पीस के रखे हुए हैं, ये भी मैंने इसी में डाल दिए हैं। थोड़ा सा इसमें अब मैं पानी डालूँगी और जो मटर है ना वो मैं फ्राई नहीं करती हूँ, वो कच्चे ही इसमें डालती हूँ। जो ये हमारे टमाटर की प्यूरी वगैरह पक के तैयार होती है ना, तब इसमें ये मटर बहुत अच्छे से बॉयल होके पक जाते हैं। तो इसमें अब मैं पानी डालूँगी क्योंकि सब्ज़ी को भी बाद में डालना है इसमें, तो उसके लिए भी थोड़ी सी तरी रखनी है ताकि उसके अंदर नमक चला जाए, क्योंकि अभी फ़िलहाल ना तो आलू में नमक है ना गोभी में नमक है। तो जब इसमें तरी होगी तो उसी में डालेंगे, तभी तो उसके अंदर सब्ज़ी में नमक जाएगा। तो इस वजह से मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अभी थोड़ा और डालूँगी क्योंकि अभी ये कम है, जब ये प्यूरी हमारी पकेगी तो ये बिल्कुल गाढ़ी हो जाएगी। और अब मैं इसको ढक दूँगी, बीच बीच में चेक करती रहूँगी। नमक नहीं डाला था, भूल गई थी मैं, तो अब मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देती हूँ, क्योंकि नमक डालने से जो टमाटर है, टमाटर की प्यूरी, मटर वगैरह, ये जल्दी पक के तैयार हो जाएंगे। और ये देखिए बहुत ही जल्दी हमारी प्यूरी बनके तैयार हो गई है, बिल्कुल पक गया है हमारा ये। और ये फ्राई किए हुए आलू और गोभी, और मैंने बताया कि ज़्यादा फ्राई नहीं किया था, हल्का सा फ्राई किया था, तो कुछ कच्चापन तो तेल में फ्राई किया तब निकल गया है। और अब मैं इसको इसमें अच्छे से मिक्स करके और गैस का फ्लेम कर दूंगी लो, और फिर इसको थोड़ी सी देर के लिए पकाऊंगी। तो जो आलू में थोड़ा सा कच्चापन बाकी है ना, वो पक के तैयार हो जाएगा और नमक भी पूरी सब्जी में अच्छे से आ जाएगा, क्योंकि अब इसको ढक के पकाऊंगी ना लो फ्लेम पे, तो बहुत बढ़िया एकदम तरीके से ये पकेगा और बहुत बढ़िया सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। बिल्कुल सूखी सूखी सब्जी बनेगी। इसे रोटी के साथ, पूरी के साथ, परांठे के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं, सभी के साथ ये सब्जी बहुत ही बढ़िया लगती है। और अभी मेरी देखिए सब्जी बन के तैयार हो गई है। और मैं अभी थोड़ी सी देर के लिए इसको और चलाऊंगी ऐसे ही गैस पे ओपन करके अब, ताकि थोड़ा बहुत जो पानी होगा, अगर रखना हो तो रख भी सकते हैं। बाकी मेरा मन है कि मैं आज बिल्कुल सूखी सूखी सब्जी बनाऊं, इसमें पानी ना हो बिल्कुल भी। और फिर इसको मैं गैस से उतार दूंगी। आटा वगैरह मैंने सब लगा के तैयार कर लिया है, बाकी मेरे सारे काम कंप्लीट हो चुके हैं। बस अब तो रोटी बनाना बाकी है। और बाजरे की रोटी भी बनाऊंगी, गेहूं की बनाऊंगी, तो मैंने दोनों तरह का आटा तैयार किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सी हमारी आलू गोभी मटर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। अनुज के लिए निकालूंगी बिना धनिए की, क्योंकि अनुज धनिया डालने के बाद सब्जी को खाता ही नहीं है, उसको पसंद ही नहीं है हरे धनिए का स्वाद। इस वजह से मैंने उसकी पहले निकाल दी है और अब बाकी की सब्जी में हरा धनिया डाल दूंगी। बाकी हम सबको तो बढ़िया लगता है, उसको नहीं लगता है तो उसका मैं निकाल देती हूँ, जिसको जैसा अच्छा लगे वो वैसा ही खाता है।
तो इसलिए सबका थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है कि किसको क्या अच्छा लगता है। तो लो जी, सब्ज़ी हो गई तैयार, इसको तो मैं गैस से उतार देती हूँ और अब मैंने रोटी बनानी शुरू कर दी है। तो पहले तो जैसे जिनको गेहूँ की रोटी खानी है, जैसे दोनों बच्चे हैं, ये गेहूँ की रोटी खाएंगे, इनकी दादी खाएगी, तो ये फिर बना दूँगी मैं। और फिर मैं और विशाल के पापा जी हम दोनों खाएंगे बाजरे की रोटी, तो हम दोनों की बाद में बनाऊंगी। अभी पहले वाली दो रोटी गाय माता के लिए, फिर थाली सासू माँ की लग जाएगी, फिर कन्हैया का भोग लगेगा और फिर विशाल खाएगा और उसके बाद मैं बाजरे की रोटी बनानी शुरू करूँगी। और फ्रेंड्स आज तो मैंने ये छोटी सी वीडियो बनाई है, बस काम काम में टाइम नहीं था, इतना ही मैं कैमरा लगा पाई थी, तो सोचा छोटी सी वीडियो के साथ आप सबसे मिल लेती हूँ। तो आप सब भी आ जाइए। आज सुबह के खाने में मैंने बनाई है आलू गोभी और मटर की बहुत ही बढ़िया सी सब्जी, और अभी गेहूं की रोटी बना रही हूँ, फिर बाजरे की बनाऊंगी। आपका मन करे गेहूं की खाइए, मन करे आप बाजरे की खाइए। सर्दियों में बाजरे की रोटी, बाजरे की खिचड़ी अपना अलग ही स्वाद होता है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो का तो मैं यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। खुश रहिए और आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। और अपने लाला की वीडियो क्लिप निकालना मैं भूल गई थी, इसी वजह से ना तो एंड में वीडियो लग पाई है और ना ही स्टार्टिंग में। तो आप सभी को मेरी और मेरे गोविंद की तरफ से प्यार भरी राधे राधे।